नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अजय चौधरी। आज आपके सामने फिर से एक नए वीडियो के साथ, और आज हम बात करने वाले हैं एक महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में जो कि ज्योग्राफी का है, राजस्थान की ज्योग्राफी का। देखिए, अब मैं कुछ ऐसे टॉपिक लेके चलने वाला हूं जो कि आरपीएससी के हर कंपटीशन एग्जाम के लिए हैं, क्योंकि जो जीके है वो सभी एग्जाम में आता है, चाहे वो आरएस हो, फ़र्स्ट ग्रेड हो, सेकंड ग्रेड हो, Reet हो, पटवार हो, ग्राम सेवक हो, सब इंस्पेक्टर हो, हर एग्जाम के अंदर ये जीके आता है। और उसी में एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है राजस्थान का खनिज। राजस्थान के खनिज के मैं दो वीडियो बनाऊंगा। आज के वीडियो में इसकी जो बेसिक जानकारी है खनिजों के बारे में वो, और नेक्स्ट वीडियो में हर खनिज के बारे में थोड़ा सा डिटेल में चलते हुए हम अध्ययन करेंगे। तो वीडियो ज़्यादा बड़े नहीं बनाऊंगा कि 10 मिनट से ज़्यादा के वीडियो हैं वो देखने में थोड़ी प्रॉब्लम हो, इस वजह से 10 मिनट के अंदर अंदर ही ये वीडियो मैं समाप्त करूंगा। आप चाहें तो इन वीडियोज़ के नोट्स बना सकते हैं, आपको काफ़ी बेनिफिट होगा। और देखिए, अब हम जो चीज़ें शुरू करने वाले हैं, आप लगातार जुड़े रहिए, लगातार इन वीडियोज़ को देखते रहिए, क्योंकि अब गवर्नमेंट जो वसुंधरा राजे सरकार है वो धीरे धीरे बहुत सी वैकेंसी निकालने वाली है, आरएस की वैकेंसी भी आने वाली है। तो आप लगातार इसी प्रकार डटे रहिए और अध्ययन करते रहिए। तो देखिए, हम बात करते हैं राजस्थान के खनिज के बारे में। देखिए, राजस्थान के जो खनिज हैं इनको मुख्यतः हम दो भागों में बांट सकते हैं, एक है धात्विक खनिज और एक है अधात्विक खनिज। अब देखिए, आपका होमवर्क ये है कि आपको ये देखना है कि धात्विक और अधात्विक खनिज में डिफरेंस क्या होता है, यानी मेटालिक मिनरल्स और नॉन मेटालिक। आपको इन दोनों के अंदर जो भी डिफरेंस होता है आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। आइए हम बात करते हैं धात्विक खनिज कौन कौन से होते हैं। तो देखिए, इसके लिए मैंने एक शॉर्ट ट्रिक है बनाई है, ये एक काफ़ी फेमस ट्रिक है। आलय मैं सीसो चांदी को ताज टांग दियो। फिर से देखिएगा, आलय मैं सीसो चांदी को ताज टांग दियो। आलय से हो जाएगा एल्यूमिनियम, लय से लोहा, उसके बाद में मैं, मैं से मैंगनीज, और उसके पश्चात है सीसो, तो सी से सीसा और सो से सोना, और उसके पश्चात है चांदी, तो चांदी से चांदी, को, को से हो जाएगा क्रोमियम, ताज, ताज से हो जाएगा तांबा, और जैसे जस्ता, और टांग, टांग से हो जाएगा टंगस्टन। ये सभी मैंने इनके नाम लिखे हैं, जो भी खनिज हैं धात्विक खनिज। दो चार बार अगर आप पढ़ेंगे तो ये आपको याद हो जाएंगे। उसके बाद में आता है अधात्विक खनिज। अधात जो खनिज हैं अधात्विक, इनकी एक ट्रिक है।
जीरा हीरा पन्ना मूंगा सब फिर अंग्रेज ले गए। फिर से देखिएगा, जीरा हीरा पन्ना मूंगा सब फिर अंग्रेज ले गए। जीरा, जी से जिप्सम और रा से रॉक फॉस्फेट, हीरा से हीरा, पन्ना से पन्ना, मूंगा में मुंह से मुल्तानी और गा से गार्नेट, सबसे संगमरमर, फिर से फिरोज और अंग्रेज से हो जाएगा ऐ से अब्रक और ग्रे से ग्रेफाइट। ये प्रमुख अधात्विक खनिज है। उसके बाद में देखिए राजस्थान के अंदर वो खनिज जिनका प्रथम स्थान है, इनकी भी मैंने शॉर्ट ट्रिक बनाई है और ये आपको याद करने में काफ़ी सुविधा होगी। देखिए इन खनिजों के नाम क्या क्या हैं। वोलेस्टोनाइट, जास्पर, सीसा जस्ता, चांदी, पन्ना, फ्लोराइट, जिप्सम, संगमरमर और टंगस्टन। इनके अंदर राजस्थान का एकाधिकार है, यानी ये राजस्थान में प्रथम स्थान पर हैं। इनकी ट्रिक क्या है, ट्रिक देखिएगा। वो जासी चांद पर, यानी कोई व्यक्ति है, कोई किसी को कह रहा है, वो जासी चांद पर तू फल जीप के संग टंगा के ले जा। तो वो से वोलेस्टोनाइट, जासी चांद पर तू फल जीप के संग टंगा के ले जा। जा से हो जाएगा जास्पर, उसके बाद में सी से सीसा जस्ता, चांद, चांद से चांदी, पर पैसे पन्ना, तू फल, फल से फ्लोराइट, जीप, जी से जिप्सम और उसके बाद में संग, संग से संगमरमर और टंगा के ले जा से टंगस्टन। उसके बाद में हम बात करते हैं, ये मैंने मैप के माध्यम से आपको मुख्य खनिजों की जानकारी देने का प्रयास किया है। सेकंड वीडियो बनाऊंगा जिसमें एक एक खनिज को हम डिटेल से पढ़ेंगे। इस खनिज में सिर्फ आपको बेसिक जानकारी दे रहा हूं एक बार मैप के माध्यम से। देखिए झुंझुनू जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर तांबा प्रसिद्ध है, खेतड़ी सिंगाना का। जयपुर, जयपुर में लोहा मोरिजा बानोल जो स्थान है वहाँ से लोहा अयस्क मिलता है हमें। इसके अलावा जयपुर में डोलोमाइट ये भी प्राप्त होता है। दौसा, ये दौसा है, दौसा से लोहा अयस्क प्राप्त होता है। कौन सा स्थान है? नीमला रायसेला। उसके बाद में हम बात करते हैं अजमेर की, राजस्थान का हृदय कहलाता है ये। अजमेर से कौन कौन से खनिज प्राप्त होते हैं? फेल्सपार, ग्रेफाइट, क्वार्ट्ज और वर्मिक्यूलाइट। उसके बाद में हम बात करते हैं नागौर। नागौर से मकराना से मार्बल मिलता है जो कि सफ़ेद मार्बल है। इसके अलावा जो बदवासी स्थान है वहाँ से जिप्सम, डेगाना से टंगस्टन और नमक डीडवाना। नमक हमें कई जगह से मिलता है, जयपुर में सांबर से जो है वहाँ से भी मिलता है, जोधपुर में फलोदी है वहाँ से भी प्राप्त होता है। उसके बाद देखिएगा भीलवाड़ा। भीलवाड़ा से हमें रामपुरा आगुचा नामक स्थान है वहाँ से सीसा जस्ता, दांता भुना से अबरख। उसके बाद में हम बात करते हैं डूंगरपुर, डूंगरपुर में फ्लोरस्पार ये जो खनिज है ये हमें मिलता है मांडो की पाल से। इसके अतिरिक्त बांसवाड़ा जो है, बांसवाड़ा से हमें सोना और लीलवाना और तलवाड़ा जो स्थान है वहाँ से मैंगनीज प्राप्त होता है। उसके बाद में देखिएगा जो बाड़मेर है, ये बाड़मेर, यहाँ पे बाड़मेर से कौन कौन से खनिज हैं, तो उसमें एक तो देखिए नमक है, ये मिलता है पंचपदरा से। फिर खनिज तेल, बाड़मेर और जैसलमेर ये खनिज तेल और प्राकृतिक गैस के लिए प्रसिद्ध हैं। खनिज तेल बाड़मेर में कहाँ से है? गुड्डा मलानी, कोसलू और बायतू। और लिग्नाइट कहाँ से है? गिराल, कपूरड़ी और जालिपा। तो ये स्थान है, ये आपको ध्यान में रखने हैं। इसके बाद में हम बात करते हैं उदयपुर। उदयपुर से कौन कौन से खनिज प्राप्त होते हैं? नाथरा की पाल, थूर हुंडेर, यहाँ से लोहा अयस्क प्राप्त होता है। सीसा, जस्ता और जानती, और जो चांदी है ये है जाबर देवारी और झामर कोटड़ा से हमें प्राप्त होता है रॉक फास्फेट और ऋषभ देव से एस्बेस्टोस। देखिए खनिज तो बहुत सारे हैं और अगले वीडियो में आपको शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से मैं सारे खनिज याद कराऊंगा, क्योंकि खनिज एक बहुत बड़ा और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कम से कम शब्दों में आपके सामने इसको रख सकूँ। उसके बाद में देखिएगा सिरोही से हमें प्राप्त होता है वोलेस्टोनाइट, जिसका राजस्थान में प्रथम स्थान भी है। जैसलमेर से खनिज तेल, एक स्थान है तुवरी वाला और बागे वाला, वहाँ से पीला ग्रेनाइट प्राप्त होता है। प्राकृतिक गैस है घोटारू, डांडेवाला, महू टिब्बा और रामगढ़, यहाँ से जैसलमेर से हमें प्राकृतिक गैस प्राप्त होती है। उसके बाद में बीकानेर, बीकानेर में लिग्नाइट प्रसिद्ध है पलाना, बरसिंगसर, गुड्डा और हाडला। देखिए जो कोयला है उसी का प्रकार है ये। आ, उसके बाद में चीनी मिट्टी, फायर क्ले और बाल क्ले, ये भी हमें बीकानेर से प्राप्त होती है। अब देखिए कुछ क्वेश्चन हैं, उनके बारे में एक बार बात कर लेते हैं हम। खनिजों का अजायबघर किस राज्य को कहा जाता है? राजस्थान को। फ्लोराइट खनिज के उत्पादन में राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? प्रथम स्थान है। अलोह खनिज की दृष्टि से राजस्थान का देश में स्थान है प्रथम। लोहे खनिज की दृष्टि से राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? चौथा स्थान है। देखिए सभी क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए हैं, वो सभी मोस्ट क्वेश्चन बता रहा हूं आपको। राजस्थान में गुलाबी रंग का ग्रेनाइट कहाँ पर पाया जाता है? जालोर में। हरी अग्नि के नाम से जाना जाता है पन्ना को। राजस्थान में फेल्सपार कहाँ पाया जाता है? अजमेर, ब्यावर और भीलवाड़ा। सुपर जिंक स्मेल्ट संयंत्र ब्रिटेन के सहयोग से कहाँ पर स्थापित किया गया है? चंदेरिया, चित्तौड़गढ़। राजस्थान में सोना कहाँ पर पाया जाता है? बांसवाड़ा, डूंगरपुर। हीरा राजस्थान में कहाँ पाया जाता है? केसरपुरा, चित्तौड़गढ़। उसके पश्चात है देश में नमक उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान कौन से स्थान पर है? चौथे स्थान पर। तो देखिए, इस वीडियो में हम इतना ही बात करेंगे और इसके बाद में हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, उसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में भी अध्ययन करेंगे और साथ ही हर खनिज को डिटेल से भी पढ़ेंगे। तो आपसे जो क्वेश्चन मैंने पूछा था कि धात्विक और अधात्विक में अंतर क्या है, वो आप जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।